कली कहा था कि कोई योजना बंद नहीं होने वाली है, उनको और ज्यादा मजबूत और ससक्त किया जाएगा, आपने तत्काल आते ही 5000 नोजवानों को बेरुज़गार कर दिया, उनको दरदर की ठोकने खाने के लिए मजबूर कर दिया, उनका घर का खर्चा कैसे चलेगा, पर कि राजी इगांगी के नाम से जो भी कोई योजना है उसको तत्काल बंद कर दिया जाए, आप नाम चेंज कर सकते थे, स्वर्गी अटिल अटग्यारी वाजपेजी का नाम रख दे थे, और कोई पंडिक दिन्द्याल पध्याजी का नाम रख दे थे या आपको जो उनके उपर ये कैची चलाई समझ से पढ़े, हमारी कॉंग्रेस और भारते जनता पार्टी में यही फ़र्क है, ये जो विद्यारती मितर थे, बीजेपी में लगे थे, हमने इनको फिर आगे बढ़ाया था, फिर ये ग्राम पंचाय साइक, दुबारा बीजेपी की सरकार तो हमने इनको फिर आगे बढ़ाने का काम किया और आखरी में हमने आपने देखा होगा, की रूल्स बना लिए, रूल्स बना करके राजस्तान, बनाए और शिक्सा करमी ग्राम पंचाय साइक, पेरा टीचर, जूसरी डिबार्टमेंट के जो मदर्सा पेरा टीचर या जो चिकिल सहब वाकिये उन सब को नाम चेंद करके उनको स्थाई करने का मार्क प्रसस्त किया और थारा हजार पांच सो रुपे और तस हजार चार सो रुपे से उसकी वेतन की शुरुवार की जबकी उनको आठ हजार रुपे के लगबग मिलता था अब इनको इजी वे में कोई नहीं निकाल सकता, इनको आगे चल करके 30,000 या 32,000 रुपे की लगबग पैसा मिलेगा, तो आप भी तो इनका नाम चेंज करके इस तरीके से ये आज राजस्तान कोड़क्शल हाईरिंग टू सिविल पोस्ट रूल्स है, ये एग्जिस्ट कर रहा है, ये समाप्त नहीं हुआ है, ये कानून बन चुका है, नियम बन चुके हैं, और राजस्तान की विदान सभा ने मेज धब धबा करके इसको स्वीकर्टी दी है, तो इस इसके अंदर आपको डालने में क्या दिक्कत थी, आपको ये काम क्यों नहीं किया, समझ से परे, लेकिन जैसा चर्चा चल पड़ी है, बीस, इकीस, बाइस दिन में ही, कि मुख्यमंत्री जी श्विम के विबेक्शे निरणे नहीं लेकर के, कहीने कहीं से गाइड हो रहे है मैं कहना चाहूंगा मानिये मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री होता है, आपको आईकमान ने बनाया है, राजस्तान के जनता ने बहार के जनता पार्टी को चनादेश दिया है, आप इन बेरोजगारों के साथ में इस तरीके का व्यवार मत कीजिए, इनकी बातें की जी चुनाओं में भी बहुत माहोल बनाया गया, इसाब अपराद बहुत बड़े, पिछले पांच साल में और पता नहीं क्या-क्या हम पे तोमत लगाई गई, आज मैं पूछना चाहता हूं, तरजनु गटनाएं हैं, अपराद की, और एक तु तु ताजा-ताजा गटना है जो रातु सर तैसिल भानीकुरा, विदांस वाक्षेतर तारा नगर, उसमें एक दलिक, मरतक कनया लाल, पुत्र इमी चंजादी मेगवाल, और उसके साथ जो गाहिल हुआ है, गंगाराम पुत्र भावला जाती मेगवाल, उसके साथ में, कितने लोगों ने मिलकर के किस प्रकार से मारा पीटी की है, उसका वीडियो आपके मीडिया के पास मुझूद होगा, आज की तारिक में भी मुख्य मुझिम नहीं पकड़े गे, जो गाहिल है, इंजड है, वो जो बयान दे रहा है, जिन जिन लोगों की नाम बता रहा है, और जो वहाँ पर संगर स समिती सरदार सहर जिला चूरू जो उपकर्ण अधिगारी को ग्यापन दे रही है, कल की तारिक में उन्होंने ग्यापन दिया है, उसमें बाकाइदा नामु का मैंसन किया गया है, कि ये ये लोग हैं जिनोंने इसकी एक दलित परिवार की, दलित व्यक्ति की हक्त्याती है, बेरम्मी से पीट करें, क्या है ये, मजाग बनके रह गया, आज 25 दिन बाद में भी इन से मंत्री मंडल नहीं बना, CMO में अधिकारी नहीं लगे, सारे के सारे ब्यूरोक्रेट्स हाथ पे हाथ धरे बैटे हैं, अपनी लाइजनिंग करने अच्छी अच्छी पोस्टें पाने के लिए, कोई दिल्ली की भाग दोड़ कर रहा है, कोई किसी नेता के बाद जा रहा है, किसी मुक्यमंत्री जी से संपर्क कर रहा है, कोई हरे वेजन परतिनी जो पहले थे, उनसे भी संपर्क कर रहा है, ऐसा भी सुनने में आया है, अब इसको कौन चलाएगा, CMO को, सरकार को कौन चलाएगा, ये 25 दिल बाद में भी समझ से परे है, राजस्तान की जनता, अपने आपको ठगा सा महसूस कर करिए कि ये हो क्या रहा है, ये मंतरी मंदल बन क्यों नहीं राग, किसने अंगत का पैर लगा करके इसको रोक रखा ये समझ से परे, मुखे मंतरी जी श्वयम कहते हैं, जल्दी हो जाएगा, तो जल्दी का मतलब 5 साल माने, 12 मैने माने, 6 मैने माने, नया साल माने, क्या मान उनको क्लियर करना चाहिए, अपरात के उपर अंकुस लगाना चाहिए, जो सो दिन की कारिये योजना बनाने की इन्हों ने शुरुवात दूसरे दिनी बात की थी, मुखे मंतरी बनते ही, एक भी विभाग की कारिये योजना सो दिन की नहीं बनी है, ये सो दिन की कारिये य चर्चा करने लगने चाहिए कि थड़ी पे चर्चा हो रही है कि भाई ये हुआ क्या कि नया प्रियोग मोदी जी ने और नर्डा जी ने अमिर्शा जी ने किया तो क्या ये नया प्रियोग ये भी कर सकते हैं कि मंत्री मंडल बनाये नीर वर्जनलाजी से चलाते रहें ये भी नया प्रियोग कर सकते हैं तो यह जो संसे है सरकार नहीं बनने का इसको दूर करना चाहिए अपराज पर अल्पोस लगाना चाहिए जो तारा नगर विधालसवाद क्षेत्र के गाम रातू सर में जो दलित के साथ में मार पीट करके गिनोना करते करके उसकी जो हत्या की गई ह है उसके जो मुल्जिमान है वो बयानों के आधार पे उनको ट्रेस करके तुरंत उनको पिर्प्तार करना चाहिए और जो राजीव गांधी जो हमारी युवा मित्र इंट्रेंशिप कारियक्रम है इसको इनको पुनाय है चालू करके नाम करन वो चाहें तो चेंज कर दें ल कि सरकार तो अभी पूरी बनी नहीं तो मुख्यमंत्री जिसे यह अग्रे करूंगा बन जाएकी तो फिर समंधित जो भी मंत्री होगा उससे भी हम रिक्मिस्ट करेंगी अधिकारियों से मेरी बात हुई कुछ भी कहने को तयार नहीं है मुस्करा के इकी बात कहते हैं देख से जिस रामराज के लिए इनोंने बोट मांगे थे तो रामराज कब आएगा मुझे पता नहीं लेकिन अपराद भी बढ़ रहे हैं कोई जबाब दे भी नहीं है नोजमानों को चला जा रहा है और सब में इतने जल्दी नोजमानों में इतने जल्दी आक्रोस आ गया ये कि सब बातों के उपर संग्यान लेना चाहिए एक तीसरी बात मैं कहना चाहता हूं कि हमारी पार्टी ने एक अभ्यान चला रहा है देश के लिए दान करें और उसके अंतरगत जो करिक्रम चल रहा है उसमें एक लाक अटीस जार या इस आडीक किसी कुणांक में या तेरा जा 880-138 रूपे का डान ऑलाइन एक कि माधिया के लिए करने के लिए रोकेस्ट हमने हमारे कारेकरतां सिखिया थैए मैं राजस्तान के तमाम कारेकरता हूं को इस बात के लिए तो दन्यवाद देना चाहता हूं मेडिया के मातन से कि हम सबी राज्यों में नमबर दो पे हैं लेकिन मैं आज आपके माद्यम से राजस्तान के तमाम दोता कारिय करता हूं को अग्रह करना चाहता हूं सभी जिलादेक, फ्लोकटेक, मंडलादेक, विधायक, पार्टी के सभी पजादिकारी नीचे से लेकर उपर तक सबसे अग्रह कर के हिस्सालें, ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ें और ये जो ताना सा सरकार चल रही है, जो देश में जो वातावरन प्रिस्तरकार का पैदा कर रखा है, उससे निजात पाने के लिए कांग्रेस पार्टी को मजबूत बनाएं, जिसने देश को आजादी की लड़ा पाई भी लड़ी और आज स्वरणिम भारत जो हम बोल रहे हैं, वो स्वरणिम भारत ये नो साल में, साड़े नो साल में नहीं बना है, सभी पहले के तमाम सरकारों ने, प्रधान मंत्रियों ने, नेताों ने, मापुच्छों ने, सब ने इस यग्य में आउती दी है और उ दीश के लिए दान करें, जो हमारा कॉंग्रेस का अभियान चल रहा है, उसमें ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा से जयुक करें, और नमर वन राजस्तान बने, यह मैं कॉंग्रेस के कार्य करता हूं से आपके मार्डिन से आग्रह करना चाहतूं I mhm यहां टारीस से रॉजस्तान की जौभा है और नेता प्रतिपरक्ष का रोल उननीज तारीस से सुरू होता है मैं आपको पूरा विश्वाई दिक दिलाना चाहता हूं कि राजस्तान 고민 सभा जिस ich भुजप आपका क्या घरे करें ह्तियों कि परटी आला कमान सबसे चर्चा करता करकर और जो ऐसे ठीक लगता है पुद्फट कि पर्टी हित में लगता हैं वह जिम्मेदारी उस चारियकरता को देते हैं वो लिगदारी मैं प्यार्ड करता है कि हमारे बीजेपी की तरह नहीं है भाई सबसे चर्चा करके फैसला करते हैं वहां पर तो राजनाज सिंग जी आये उनको जब तक होटल में आये तब तक यही पता नहीं था कि मुक्य मंत्री और कुक मुक्य मंत्री किसको गोशित करना तो यह सबस्पेंस जो है यह भारतिय जनता पार्टी में हमारे यहां चर्चा होती है और आपने देखा हो का कि समी राजियों से खड़के साब राउन गांदी जी और कि यहीं और सील्दब्र के साथ मेंबर शाट जनल सेकैर्ट्रि और हमारे कर लिवह पक्राइ्व कृपकार तो मैं समझता हूं कि सकुस्प जि को जिम्मेदारी दे रहे हैं और रंढवा साफ हमारे उन्हें वही कंटीनू करेंगे उनको भी उन्हें राजस्तान के प्रभारी की जिम्मेदारी दी गई तो मैं इन सब लोगों को भी मेरी ओरसे भी पधाई देना चाहता हूं और हम इतना कहना चाहेंगे कि कॉंग्रेस पाट्टी में सब से चरचा करके अपनी पार्टी में यह सला देनी चाहिए कि यह ठीक नहीं यह ठीक नहीं है कि लोकों ने मत दे दिया और आप सरकार नहीं बना पा रहे हो इक तरीके से मंत्री मंदल नहीं बना पा रहे हो जो जिम्मेदारी देनी चाहिए वो नहीं दे रहे हो क्योंकि सबको पता है कि अधिक तरका ट्रांसपर चाहिए सीनियर हो चाहिए जोनियर हो तो यह आप समझिये कि उनको हमको सला देने के बजा है, हम तो हमारा काम चला लेंगे बाई, सरकार भी हमने अच्छी चलाई, अच्छी योजना ही लेकर क्या है, आप सब इस बात के गवाएं, आप सब लोगों में से एक ही बात निकरती ती कि साथ काम तो शांदार हो है, वि अठा गुमाएंगे कि इनको चट्टे का दूद यार दिला देंगे, क्योंकि ये तो उल्टे सुल्टे फैसले करेंगे, जनीत के फैसले इनकी शितरत में है ही नहीं, इनकी डिक्सिनरी में जनीत के फैसले करना ही नहीं, जिसका नमूना आपने देखा होगा, कली मुक्यमं प्रप्रिय कह रहे हैं कि कोई उजना बंज नहीं होगी और ये 5,000 नोजवानों को सड़क पे ला दिया उनके रोजी रोटी छेंग और जो अपराज बढ़ रहे हैं उस पे कोई अंकुस नहीं है किसी तरह की कोई बात नहीं हो रही है कोई विभाग काम नहीं कर रहा है किसी क कोई इलाज नहीं हो रहा है जो आज यह से स्कीम है सरकारी करमचारियों की उसके लिए नहीं हो रहा है जो ओपीए स्कीम है उसमें लोगों में यह है कि अब क्या होगा क्या मैं 31 दिसंबर को रिटायर होने वाला हूं तो क्या मुझे मिलेगी नहीं मिलेगी इसके बारे में कोई क्लीरिपिकेशन इनके तरफ से नहीं है तो नहीं किसी युजना के बारे में चर्चा है नहीं कोई काम के बारे में चर्चा है और मुख्यमंत्री दोनों को तो अभी पोर्ट बोलियो नहीं मिला तो उनसे तो आम बात भी क्या करें अभी तो सारे के सारे अधिकार मांगे मुक्यमंत्री जी के पास में ज़ित हैं, मुक्यमंत्री जी कब जमान पिसल जाए, कब उनकी कलन पिसल जाए, किसी को कोई पता नहीं है. यही तो बात है ना, आईश्मीन है कहाँ, आज की तारिक में जो योजना है और दो जाए चोबीस तक है, उसको आप या तो खतम करके दूसरी कोई लोंच करो, या फिर उसको कंटिनू करो, उसका लाब लोगों को मिलना चाहिए, वो मिले। तो यह कुछ जवाब दारी किसी के है नहीं भाई साब, कुछ चर्चा करने को इत्यार नहीं है, जन्ता पिस रही है, तकलीप आ रही है, आउस्विल में जा जाके आशु बाहरी है, कह रही है हमारा इलाज कोन करेगा, कैसे करेगा, कोई अत्तापकता नहीं है, कोई तो यह जवाब लगाती सब्ते हैं, आप सारे काम रोग दो, पैसे रोग दो, टेंडर रोग दो, वरकोंडर हो गया, तो काम चालो नहीं है भाथ, वरकोंड रोग दो, यह अमने तो पहली बार देख गा, बैसाथ, जो भी सरकार आती है, चाह हमारी आई, चाह पहले बीजे पाएगे, वो चालो रहे, और नहीं तो उनको रोगना था तो रोका, लेकिन ऐसा आधे जमने तो पहली बात, एस थाई CMO में अफसर, सारे के सारे काम, पैमेंट, वरकोंडर सब कुछ रोग दिये जाए, रोजगार प्राप्त युवां को बेरोजगार कर दिया जाए, मंत काव